पिता ही निकला बेटी का तैरा पत्री के हत्या की तिसाजिस बेटी भी मौके पर पहुची बाल का हत्या कांड। करने वाली टिम को पुरसकार देने की बात भी कही है। प्रदार हत्यार से जिसमें जो उनकी सुपुतरी थी काजल मदेशिया उनका देहान दो गया है। और जो माताजी हैं उनको गंभीर अवस्था में मेडिकल कॉलेज में अड्मिट कराया गया है। इस प्रकरण में पुलिस की कई टीम है जिसमें जोइन्ट रूप से सोजी की टीम, ठाने की टीम और सभी अधिकारी गंड लगे थे। और इसका सफल अनावरन कुछी घंडों की भीतर किया गया है। और इसमें जो अभ्योग जो गिरफतार हुए हैं वो संजय मदेशिया जो मृतिका के पिता हैं और जो गायल महिला है उसके पती हैं। और इनका मितर मजीत कॉमार महतो इन दोनों के दोवारे यह गड़ना कारित की गयी थी। कारे कलापों से शुब्द थे इनके पती जो हैं और इनका टार्गेट इनकी पतनी थी मगर बैटी भी क्योंकि मौके पर आ गई थे तो उन्होंने उसको भी टार्गेट किया और दूसरा यह अपने घर से अलग रहते थे और इनकी पतनी और बच्ची इनके घर में रहा करते और यह अपने घर में सौयम नहीं रह पा रहे थे और कई गोरकपूर में कई बाद पतनी ने अपने पती को पर दाखिल कर रखे थे मिंटेनेंस के खर्चे के उसे यह लगातार शुब रहते थे और यह विदेश भी नहीं जा पा रहे थे इन बादों के कारण तो इन सभी परशान हो के इसने इस पूरे घटनकरम को रचा और किया है और इसमें इन्होंने अपने मेत्र मनजीत कुमार मातों का प्रयोग किया उसको रिंकी मदेशना करण के संपर के स्थाफित करवाया उससे बाचित करवाया और उस लड़के ने olla ले कुछ पैसे देने के नाम पर इनको बाहर बुलोआ है और जहां पर ये पहले से घात लगा के बैठे थे दारदार हतियार के साथ और दोनों ने मिलके फिर ये पूरे घटना को का लिए तब संजी ने दूसरी शादी भी किया है ये इनकी दूसरी शादी है यह लगबग दो वर्ष पहले और दूसरी शादी से इसको एक बेटी भी है जैसा इनके दोर आवगत कराया गया है और इनके तीन बच्चे पहली शादी से हैं और इनका ये भी मानना है कि शायद इनका जो छोटा बच्चा वो इनका नहीं है इस प्रकार के कही सारी बातों को लेकर शुब्रते जैसा अभी तक पूछ्टाच में निकल के आया है गानतास सभी बंदुवपे भी विवेच्चना प्रचलेते और जो बाते निकल कहेंगे उनको भी विवेच्चना समाहिट के है